परोसगारी के विवस कोल लिता विजय वर्गेका नमशकाल आज मुझे बहुत तेज भूक लग रही थी और मेरा इडली खाने का ही मन था तो यह मेरी जो रेसिपी जटपट बनने वाली इडली है फ्लाफी बनती है और टेस्टी वी बनती है तो मैंने इसकी रेसिपी आप ल तौह ले ठेली बनाने के लिए मैंने यह रवा ले लिया क्लिषा विया वही कोई रवा ले-ले यह पैले स्के रखा यह इसे मैंने पिसके रखा है और मैं इसमें मिला रही हूँ कितनी सामगरी मैं ले रही हूं किस खॉन्टटिटी में यह मैं आपको किए डाल दूग ग Ч city रोस्टेट चना पाउडर और यह भी मैंने पहले से पीस के रखा हुआ है यह मिला दिया मैंने यह मेथी का पाउडर है विल्कुल फाइन और इसे भी मैं पहले ही पीस के रखती हूँ क्योंकि जब भूग लगती है तो इंतजार नी किया जा तो और यह जल्दी बनने वाली कि बस पटाफट बन जाएगी पलक जपकती यह मैंने सोडा ले लिया है यह मैं में मिक्स कर रही हूँ इसके अंदर और अब मैं इसमें मिलाने जा रही हूँ नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग यह जितनी भी हम सामगरी ले रहे हैं वो हमने मिक्स कर दी और इसमें डाल दी औ अब मैं इसको मिक्स कर लोगी बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर ला है यह जो पाउडर मैंने मिक्स कर लिया है इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है क्योंकि हमने जो कि सोडा और साइटरिक असिड या ताइटरि भी वोलते है वो मिलाया है तो इसको अच्छे से मिक्स इसको half portion करने जा रही हूं वह मैं इसलिए करने जा रही हूं कि हमारे पास जितने इडली के साची होते उसके according ही हम गोल को तैयार करेंगे अगर हमने ज्यादा गोल बनाके रख दिया तो इसमें सोडा है साइट्रिक एसिड है तो वह एक्टिव हो जाएंगे और गोल पड़ा हुआ खराब हो जाएगा तो इसको हमें तुरंत सोडा और साइट्रिक एसिड डालके तुरंत हम इसको बनाना पड़ता है तो मैं इसको पूरा बराबर कर लूँगी बराबर बराबर portion में यह हो चुका ह अब मैच आगे की सामगरी मिलाँ दे हैं तु अब मैने ले लिया है यह दही मैने रायते के लिए दही बनाया था तो इसमें कि अध़ अधी कॉंटिटिती इसमें मिलाँगी है अर अब मैं इसमें डाल दी है और अदा नीबू निकालने आप और इससे हमारा जो है इंस्टेंट फ्रूट्स बन के तयार हो जाएगा घर का बना हुआ फ्रूट आइव पूर्ड बन के तयार हो जाएगा मैंने इसको अच्छे से पूरा निचूठ दिया और अब मैं इसे मिक्स करने जा रे हूं और साथ में पानी डालने जा रहे हूं थोड़ा थोड़ा कारके हमको पानी बिलाना है मिक्स करें और पानी डालने और हमें इसे रनी नहीं बनाना है थोड़ा गाड़ा ही रखेंगे हम रनी बनाएंगे तो इडलियां बैट जाएंगे और इसे हमें फटा फट से सांचो में डालना है और सांचो को हम पहले से ही तेल लगा के रखें लिए ता हाफ पार्ट मैंने जो पावडर का कर लिया था उसमें मैंने 400 ml पानी मिला दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया देखिए कितना अच्छा फलफी हमारा बैटर दिख रहा है और यह ग्रीस करें मैंने इडली के मूल्ड ले लिये हैं और हाँ यह देखिए आप पानी इसे मैंने जेड़ ग्लास मानी लिया है और इसे उपालने रख दिया है पानी की कॉंटिटी आप देखके रखें अपने मूल्ड के अनुसार क्योंकि अगर पानी जादा हो जाता है तो फिर इडली के ऊपर आ जाता है गिली कर देता है इडली को फिर इडली हमारी खड़ाब हो जाएगी और आप इन्हें थोड़ा-थोड़ा खाली करके फिल करें क्योंकि इडली को फूलने के लिए जगे दें तो मैं इसे बहर लेती हूं और फिर मैं इसे रखूँगी कुकर में 10 मिनिट के लिए, टाइम देखके 10 मिनिट, 10 मिनिट से जादा हमें रखना है, 10 मिनिट से जादा अगर हमने रखा तो क्या होगा, इडली हार लो जाएगी, और मीडियम फ्लेंग पर हमें इसे पकाना है, तो जल्दी ज 10 मिनिट हो चुके है, इडली को पकते वे, गैस बंद कर दी मैंने, वाव, कितने अच्छी इडली बनी है, चलिए हम इन्हें डीमोल्ड करते हैं और देखते हैं, यह कितनी फलफी बनी है, फटा फट इडली बन गई है, और जल्दी से हम इन्हें खाने लगेंगी, मैं डीम इडली को पानी में चमज को डुबो के और गर्मा गरम इडली को मैं निकाल लूँगी इसमें से, और हम देखते हैं, यह कितनी फलफी बनी है, आज तो डिनर बहुत मचेदार होने वाला है, इडली को मैंने डीमोल्ड कर लिया है, और यह जो प्रोपोर्शन मैंने लिया थ किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को वे हिट करें, जैहिंग